Hello students, welcome to my channel maths with Pooja. बेटा कक्षा आठ उड़ान कार्यपुस्तिका पाठ चौदह गुणनखंडन है हमारा आज का टॉपिक। और आप बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई वीडियो को पॉज करो, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करो, बेल बटन प्रेस करो और फिर वापस वीडियो देखने आ जाओ ताकि मेरा नया लेक्चर आपको तुरंत मिल जाए। देखते हैं गुणनखंडन में क्या है। गतिविधि दो पर आधारित प्रश्न। पहला प्रश्न है छः एक्स की दो वाई कोमा घटा चौदह एम एन स्क्वेयर कोमा चौबीस ए बी सी के अभाज्य गुणनखंड बताओ। ठीक है, देखो अभाज्य गुणनखंड में केवल संख्याएं हम लेते हैं, तो पहली संख्या ले लो छः एक्स की दो वाई, इसे आप लिख सकते हो छः गुणा एक्स की दो गुणा वाई। छः को लिख सकते हो दो गुणा तीन, एक्स की दो को लिख सकते हो एक्स गुणा एक्स गुणा वाई। ये तो हो गए भाई इसके सारे गुणनखंड। और इनमें अभाज्य कौन कौन से हो गए, दो और तीन। तो पहली संख्या के अभाज्य गुणनखंड हो गए दो और तीन। आगे बढ़ें, आप अपनी में इसको लिख लेना कि छः एक्स की दो वाई के अभाज्य गुणनखंड, ठीक है, जगह छोटी लग रही है मुझे अब यहाँ पर, ये थोड़ी बराबर है दो कोमा तीन। अब आ जाओ दूसरी संख्या पर, ये है माइनस चौदह एम एन की दो माइनस एक गुणा चौदह गुणा एम गुणा एन की दो, चौदह के टुकड़े कर दो, दो गुणा सात गुणा एम गुणा एन गुणा एन, अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे दो और सात। तीसरे भाग पर आ जाओ, <clears throat> तीसरा भाग है चौबीस ए बी सी, तो चौबीस के टुकड़े कर दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ तिया चौबीस गुणा ए गुणा बी गुणा सी, तो एक अभाज्य गुणनखंड दो हो जाएगा और एक तीन हो जाएगा। तो ये थी प्रश्न संख्या एक। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं, संपूर्ण संख्या क्या होती है। क्या आप कोई दो उदाहरण दे सकते हो? संपूर्ण को इंग्लिश में बोलते हैं बेटा परफेक्ट नंबर। और परफेक्ट नंबर क्या होते हैं कि अगर हम किसी नंबर के गुणनखंड करें, मान लो मैं चार के गुणनखंड करूं तो चार एक से भी भाग होता है, दो से भी और चार से भी। अब चार को छोड़कर इसके जो बाकी के गुणनखंड हैं अगर उनका जोड़ चार के ही बराबर आ जाए, ध्यान से सुनना, तो चार संपूर्ण संख्या होगी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। अब मैं कोई उदाहरण देकर बताती हूँ। पहले तो मैं संपूर्ण संख्या की यहाँ परिभाषा लिख दूँ कि <clears throat> कोई संख्या संपूर्ण होती है यदि किसी संख्या के सभी गुणनखंडों की, यदि किसी संख्या के सभी, मैं बोल रही हूँ साथ साथ गुणनखंडों और उन गुणनखंडों में संख्या को छोड़ देंगे, संख्या को छोड़कर जितने भी गुणनखंड हैं, यदि किसी संख्या के सभी गुणनखंडों का योग संख्या के बराबर हो, यदि किसी संख्या के सभी गुणनखंडों का योग संख्या के बराबर हो तो वह संख्या कैसी संख्या कहलाती है? संपूर्ण संख्या कहलाती है। If the sum of the factors of a number except the number is equal to the number itself are those are called perfect numbers. जैसे छः हैं, इसने कहा है कि आप कोई दो उदाहरण दे सकते हो। छः के गुणनखंड देखो क्या है, एक है, दो है और तीन है। छः को नहीं लेना। अब एक का, दो का और तीन का जोड़ कितना आ रहा है? छः आ रहा है। गुणनखंड समझ रहे हो ना? छः एक से भी भाग होता है, दो से भी होता है और तीन से भी। तो ये तीनों छः के गुणनखंड हो गए और इन तीनों का जोड़ छः के बराबर हो गया, तो छः संपूर्ण संख्या है। अगली संपूर्ण संख्या होती है अट्ठाईस। अभी आपको अगर मैं अट्ठाईस के गुणनखंड करके बताऊं तो एक होता है, दो से भाग होता है, चार से होता है, सात से होता है और चौदह से होता है, और अट्ठाईस लेना नहीं है, उस संख्या को छोड़ दो। तो ये गुणनखंड है, इनको जरा जोड़ो, एक जमा दो जमा सात जमा चार जमा चौदह, दस और चार चौदह और चौदह कितना आ गया? अट्ठाईस। तो अट्ठाईस के सभी गुणनखंडों का जोड़ भी अट्ठाईस आ गया, तो अट्ठाईस भी संपूर्ण संख्या है। तो संपूर्ण संख्या की परिभाषा मैंने बता दी है। और दो उदाहरण, सौ तक दो ही संपूर्ण संख्या होती हैं, एक छः और एक अट्ठाईस। आगे बढ़ूं, तीसरे सवाल पर आ जाओ। दो एक्स जमा पाँच में पाँच एक्स जमा आठ जोड़ो, तो दो एक्स जमा पाँच जमा पाँच एक्स जमा आठ, एक्स वाले में एक्स वाला जोड़ दो, दो एक्स जमा पाँच एक्स सात एक्स, संख्या में संख्या जोड़ दो, आठ जमा पाँच तेरह, ये उत्तर आ जाएगा। चौथा सवाल है, माइनस सात एक्स घटा छः में से दो एक्स घटा सात घटाओ। पहले पहली संख्या लिख लो, माइनस सात एक्स माइनस छः, फिर माइनस का चिन्ह लगा के दूसरी संख्या लिख लो। अब इनको खोल लो, पहली ब्रैकेट को यूं का यूं लिख दो, दूसरी ब्रैकेट में माइनस है तो अंदर वाली राशियों का चिन्ह बदल जाएगा, माइनस दो एक्स और माइनस माइनस प्लस सात। अब पहले एक्स एक्स की रकम ले लो, दोनों नेगेटिव में जुड़ जाएंगी, माइनस का सात एक्स माइनस का दो एक्स माइनस का नौ एक्स, घटा का छः जमा का सात, सात में से छः गया एक, ये आपका उत्तर आ जाएगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या पाँच पर। देखें जरा, पाँच एक्स जमा सात और दो माइनस दो एक्स माइनस पाँच के योगफल में से इस संख्या को घटाओ, यानी कि पहले लिखो पाँच एक्स जमा सात, इसके अंदर जोड़ दो इस दूसरी संख्या को दो एक्स घटा पाँच और फिर घटा में कर दो तीन एक्स जमा बारह। आप अपनी नोटबुक में ज़रा सफाई से करना। तो भाई इनको जोड़ना है तो पाँच एक्स जमा दो एक्स हो गया सात एक्स और सात में से पाँच गए दो। अब इस ब्रैकेट को खोल लो, माइनस तीन एक्स माइनस बारह, सात एक्स घटा तीन एक्स चार एक्स, जमा का दो घटा का बारह घटा का दस, ये हमारा फाइनल उत्तर आ जाएगा। आगे चलते हैं छठे प्रश्न पर। माइनस तेरह पी की दो क्यू जमा बीस की पी क्यू जमा अड़तालीस में अचर पद कौन कौन से हैं। देखो चर तो होते हैं पी क्यू एक्स और वाई वाले। अब ये कह रहा है अचर पद कौन सा है, कितने पद हैं पहले तो इसमें ये देख लो भाई। इसमें तीन पद हैं, ये पहला पद है, ये दूसरा पद है और ये तीसरा। पहले में पी और क्यू चर आ रहे हैं, दूसरे में भी आ रहे हैं, लेकिन तीसरे में नहीं आ रहे, तो हम लिखेंगे अड़तालीस अचर पद है। कांस्टेंट हो गया ना, जो कांस्टेंट है वो अचर है, तो अड़तालीस अचर पद है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या सात पर। एक्स वाई जमा वाई की दो एक्स जमा पाँच के गुणनखंडों को पेड़ आरेख से दर्शाएं, ट्री ग्राफ से। तो देखो सबसे पहले तो इसको आप लिख लेना, एक्स वाई जमा वाई की दो एक्स जमा पाँच। अब इससे हम जड़ें निकालेंगे इसकी अलग अलग। एक बनेगा एक्स वाई, एक बनेगा वाई की दो एक्स और एक बनेगा पाँच। तीन ब्रांच निकल गई। इसमें से निकलेगा एक्स कोमा वाई और इसमें से निकलेगा वाई गुणा वाई गुणा एक्स और इसमें से निकलेगा पाँच। ठीक है, ये आपके हो जाएंगे ट्री ग्राफ से गुणनखंड। एक गुणनखंड एक्स हो गया, एक वाई, ये रिपीट ही हो रहे हैं, और एक यहाँ पर इसके गुणनखंड को पेड़ पेड़ ग्राफ ऐसे ही बनता है कि पहले जो रकम आपको दे रखी है उसके सभी पदों को आपने अलग-अलग करके लिखना है, फिर पहले पद में जो भी टर्म्स हैं उनको अलग-अलग करके लिखना है, दूसरे में वाई दो बार है तो दो बार लिख दिया, एक्स अलग लिख दिया, और तीसरे में केवल पाँच है। ये है ट्री ग्राफ। आगे बढ़ूँ अब मैं, चलिए आगे देखते हैं। आठवां प्रश्न, पाँच वाई की तीन एक्स जमा छः एक्स की दो में एक्स का गुणांक कितना है। अब आप ये देख लो कि इसके दोनों पदों में एक्स है, तो पहले आपने दोनों में से एक्स को अलग करना है, एक्स को बाहर लेना है। तो यहाँ तो बच गया पाँच वाई की तीन और इसमें से एक बार एक्स अंदर ले लिया तो दोनों में से एक्स बाहर चला गया, तो ये गुणांक है। तो आप लिखोगे एक्स नहीं आपको मैं, चलो आप ये भी ठीक है, ये गलत नहीं है, मेरी बात सुनो। X का गुणांक हो जाएगा पाँच वाई की तीन जमा छः एक्स, लेकिन ये लेवल थोड़ा बड़ी क्लास का हो जाता तो आप डायरेक्ट कर सकते हो। X की रकम ये है तो यहाँ आप ले सकते हो। गुणांक का मतलब है भाई ये लिख रहा है पाँच वाई की तीन एक्स, तो x को भूल जाओ और जो बचे यानी जो x से गुणा हो रहा है वो x का गुणांक है, तो x का गुणांक हो जाएगा पाँच वाई की पावर तीन। ठीक है, आप ये कर लेना आपकी क्लास के अकॉर्डिंग। अब हम आगे चलते हैं, गतिविधि दो पर आधारित प्रश्न। जोड़ो, अलग अलग सवाल है। देखो ये कोमा लग रहा है, एक सवाल है, पहला है तीन एक्स में पाँच एक्स को जोड़ो, तो बेटा जी तीन एक्स जमा पाँच एक्स यानी तीन पेन जमा पाँच पेन आठ पेन हो जाएगा, ख़त्म सवाल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पाँच एक्स घटा चौदह वाई में तीन एक्स जमा दस वाई को, ये दूसरा सवाल है, तो पाँच एक्स घटा चौदह वाई जमा तीन एक्स जमा दस वाई, एक्स वाले में एक्स वाला जुड़ जाएगा, ये हो जाएगा आठ एक्स और घटा का चार वाई, और इस पे आ जाओ तीन ए बी जमा पाँच में तीन ए बी जमा पाँच में ए बी घटा दो ए बी जमा चार ए सी, सी है भैया। ए बी की रकम देख लो कितनी है, तीन बार यहाँ है और एक बार यहाँ है, चार, और ये घटा का दो है, तो चार में से दो गए दो ए बी। ए सी की कोई और टर्म नहीं है तो इसको ऐसे का ऐसा लिख दो और लास्ट में कांस्टेंट टर्म को लिख दो, ये आपका आंसर आ जाएगा। आगे चलते हैं, दूसरा भाग, दूसरा प्रश्न, समान पदों को संयोजित करके, यानी समान पद मिलाने और फिर जोड़ना है। तो ये एक्सप्रेशन है, यानी कि एन के साथ एन मिलाना है, एम के साथ एम मिलाना है और कांस्टेंट अलग रह जाएगा। तो ये सवाल है माइनस पच्चीस एन जमा पाँच एम घटा सात जमा चौदह एन घटा आठ एम, इन दोनों को इकट्ठा ले लेती हूँ मैं, माइनस पच्चीस एन जमा चौदह एन। अब अगला ले लो, जमा पाँच एम, इसके साथ इसको मिला दो, घटा आठ एम और घटा का सात, इनको इनको इकट्ठा लेना, घटा का पच्चीस जमा का चौदह, विपरीत चिन्ह राशि घट जाएंगी, बड़ी राशि का चिन्ह आएगा, घटा ग्यारह एन, विपरीत चिन्ह यहाँ भी राशियाँ घट जाएंगी, आठ में से पाँच गया तीन, घटा तीन एम और घटा का सात, ये आपका आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं अभी प्रश्न संख्या तीन पर।
घटा करनी है तो ये देखो छः पहला पद यूं का यूं लिख दो, छः एक्स की दो जमा पाँच वाई घटा आठ, और यहाँ बाहर ब्रैकेट है तो ये तो हो जाएगा घटा का छः वाई, फिर अंदर जाओ तो दो घटा के चिन्ह जमा का छः, और यहाँ जाओ तो घटा जमा घटा पाँच एक्स की दो। अब लाइक टर्म्स का ध्यान रखना भाई, इसको इसके साथ छः एक्स की दो घटा पाँच एक्स की दो, एक्स की दो हो गया, इसको और इसको मिलाओ घटा का वाई हो गया, घटा का आठ जमा का छः घटा का दो, ये आपका आंसर आ जाएगा। और आगे चलते हैं, बहुत ही सरल सा प्रश्न, वाई की दो में से सात घटा सात वाई की तीन घटाइए, वाई की दो घटा घटा सात वाई की तीन, दोनों घटा मिलके हो जाएंगी जमा, तो वाई की दो जमा सात वाई की तीन आ गया आंसर। आगे कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि इसमें दो घात है और इसमें तीन घात है, तो यहीं छोड़ देंगे। और आगे चलते हैं, अब ध्यान देना भाई, पाँच एक्स की दो जमा चार एक्स वाई प्राप्त करने के लिए, यानी कि ये हमारा आंसर है, प्राप्त करने के लिए x की दो जमा छः एक्स वाई में क्या जोड़ना होगा। समझो मेरी बात को कि भाई x की दो जमा छः एक्स वाई में क्या जोड़ूं कि मेरा उत्तर पाँच एक्स की दो जमा चार एक्स वाई आ जाए। बारह में क्या जोड़ूं कि मेरा उत्तर बीस आ जाए। तो इसके लिए मैं बीस में से बारह को घटा दूं तो मुझे पता लग जाएगा कि मुझे बारह में आठ जोड़ना है। तो इस तरह का प्रश्न करने के लिए जो आपका उत्तर है उसमें से दी गई संख्या को घटा दो, ठीक है। तो वा, निर्धार वा, वांछित संख्या, वांछित लिखो, निर्धारित नहीं, आप लिखो वांछित बहुपद, वांछित व्यंजक, बल्कि आपके में बहुपद नहीं आया है तो आप लिखो वांछित व्यंजक, ये आपका उत्तर है। तो पहले आप इसको लिखो, पहले आप इसको लिखो पाँच एक्स की दो जमा चार एक्स वाई, और इसमें से ये घटा दो एक्स की दो जमा छः एक्स वाई। चलें आगे, पाँच एक्स की दो जमा चार एक्स वाई घटा जमा घटा एक्स की दो घटा जमा घटा छः एक्स वाई, पाँच एक्स की दो घटा एक्स की दो, चार एक्स की दो, चार एक्स की वाई घटा छः एक्स वाई घटा दो एक्स वाई, ये आपका आंसर आ जाएगा। छठे प्रश्न पर चलते हैं, x की चार घटा एक्स वाई जमा दो वाई की दो और घटा x की चार जमा एक्स वाई जमा दो वाई की दो का योग क्या है। एक पदी है, द्विपदी है, त्रिपदी है, हम ऐसे नहीं बता सकते, हमें पहले इन्हें जोड़ना होगा। x की चार घटा एक्स वाई जमा दो वाई की दो में जोड़ दो, ये ध्यान देना, घटा एक्स की चार जमा एक्स वाई जमा दो वाई की दो, ब्रैकेट खोलो, एक्स की चार घटा एक्स वाई जमा दो वाई की दो, और जब ये ब्रैकेट खोलोगे तो हर रकम यूं की यूं बाहर आ जाएगी। अब आप मेरी बात पर ध्यान देना, अलग अलग कलर यूज करते हैं। एक्स की चार जमा का, एक्स की चार घटा का कट जाएगा, येलो ले लो, एक्स वाई घटा का, एक्स वाई जमा का कट जाएगा। अब बच क्या गया, दो वाई की दो जमा दो वाई की दो, उत्तर आया चार वाई की दो। ये एक पदी है, द्विपदी है या त्रिपदी है? एक पदी है, तो हमारा उत्तर आ जाएगा एक पदी। चलें आगे। अब देखो भाई, थोड़ा सा आपको अच्छे से दिखा देती हूँ मैं। सातवां प्रश्न, यदि n एक प्राकृत संख्या है, प्राकृत मान लो n की जगह मैंने तीन ले लिया, तो दो एन, दो एन का मतलब दो गुणा एन, एन का मान कितना है तीन, छः उत्तर आया तो वो कैसी संख्या है, सम। और दो एन जमा एक यानी जो उत्तर अब ऊपर आया है उसमें एक और जोड़ दो तो सात आया यानी विषम। तो दो जिसके साथ लग जाए वो दो के पहाड़े में आ गया तो वो तो हमेशा सम रहेगा, और उससे एक ज़्यादा या एक कम करोगे तो वो विषम रहेगा। तो यहाँ तो हम भरेंगे सम और यहाँ हम भरने वाले हैं विषम। हो गया। आगे चलते हैं आठवां प्रश्न। मैंने नौवां चैप्टर बीजे व्यंजक और सर्वसमिकाएं आठवीं कक्षा का पूरा अपलोड किया हुआ है चैनल पर। तीन एक्स जमा ग्यारह जमा आठ जेड और सात एक्स घटा पाँच को जोड़ो, बहुत ही आसान है। सात और तीन दस एक्स, अब जेड ले लो, पहले वेरिएबल्स ले लिया करो, चर ले लिया करो, और ग्यारह में से पाँच गए छः, ये आ गया भाई आपका उत्तर। अगले पे चलते हैं। तीन वाई जेड घटा दो जेड की दो घटा वाई की दो जमा जेड की दो और तीन वाई घटा बावन के योग में से इसको घटाओ, यानी ये तीनों तो जोड़ने हैं और फिर ये घटाना है। तो थोड़ा सा ऊपर कर लेते ताकि हमें बड़ी जगह मिल जाए करने के लिए। पहला पद लिख लो भाई, तीन वाई जेड घटा दो जेड की दो। अब इसके अंदर ये दूसरा पद जोड़ना है तो ये यूं का यूं आ जाएगा, घटा वाई की दो जमा जेड की दो। अब तीसरा पद ले लो, तीन वाई घटा बावन और इसमें से ये त्रिपदी घटाना है, पाँच वाई की दो घटा जेड की दो जमा दो वाई जेड।
अब भाई ये बावन है भाई, एक मिनट, ये बावन है। अब इन पहले पहले वालों को देखो जरा, तीन वाई जेड अकेला है तो ऐसे का ऐसा लिख दो, दो जेड की दो घटा का और जेड की दो जमा का, ये आ जाएगा घटा जेड की दो घटा वाई की दो जमा तीन वाई घटा बावन। और अब इस ब्रैकेट को खोलो तो ये आ जाएगा घटा पाँच वाई की दो घटा घटा जमा जेड की दो और घटा जमा घटा दो वाई जेड, जेड की दो घटा का और जमा का कट जाएगा। अब लाइक टर्म्स मिलाते चले जाओ, समान पद तीन वाई जेड घटा दो वाई जेड, तीन में से दो गया एक वाई जेड, घटा पाँच वाई की दो घटा वाई की दो, समान चिन्ह जुड़ जाएंगे, घटा छः वाई की दो। अब ले लो वाई की तो अकेली रकम रह गई, जमा का तीन वाई और बावन भी अकेला रह गया, घटा बावन। समझ आ गई बात? तो ये आपका दसवां प्रश्न है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पर। ये कहता है पाँच एम एन, एक मिनट में पेंसिल चूज ही नहीं की मैंने, पाँच एम एन घटा छः एन की दो घटा चार एम की दो में से इनको घटाइए, तो इसको ब्रैकेट में लिख लो छः एम एन जमा चौदह एम की दो घटा एन, ब्रैकेट खोल दो, पाँच एम एन घटा छः एन की दो घटा चार एम की दो घटा छः एम एन घटा जमा घटा चौदह एम की दो और घटा घटा जमा का एन। ठीक है भाई, अब जरा ध्यान देना, पाँच एम एन घटा छः एम एन, विपरीत चिन्ह है, घटा का एम एन आ जाएगा। अब एन की दो का तो ये अकेला है तो इसको लिख दो घटा, अब मैं कलर बदल के दिखाती हूँ, घटा चार एम की दो घटा चौदह समान चिन्ह है, घटा अठारह एम की दो जमा एन, ये चार पदों का आपका उत्तर आ जाएगा। बारहवें प्रश्न पर चलते हैं भाई, ये बटा में आ गया है, बड़े ध्यान से करना है। तीन बटे चार एक्स घटा पाँच बटे सात वाई जमा चार एक्स वाई घटा पाँच बटे अठारह एक्स घटा घटा जमा दो बटे नौ वाई और घटा जमा घटा एक बटे तीन एक्स वाई। आप थोड़ा ध्यान दें बच्चों, ये एक्स की रकम है दोनों, ये दोनों वाई की हैं और जो बच गई वो एक्स वाई की हैं। तो पहले मैं एक्स एक्स की रकम को इकट्ठा ले रही हूँ, ये बनेगा तीन बटे चार घटा पाँच बटे अट्ठारह। थोड़ा छोटा लिखूंगी भाई, मुझे ना जगह कम पड़ जाएगी, आप समझने की कोशिश करेंगे। तीन बटे चार घटा पाँच बटे अट्ठारह एक्स। अब वाई की रकम ले लो, वाई में जमा आगे ले रही हूँ मैं, ये वाली रकम मैं पहले ले रही हूँ, जमा दो बटे नौ और फिर ये वाली रकम मैं पीछे लिख रही हूँ घटा पाँच बटे सात और इसके बाहर वाई आ जाएगा। और अब तुम देखो एक्स वाई की रकम ये दोनों हैं, तो इनमें से जमा का चार घटा एक बटे तीन एक्स वाई। अब इनकी ब्रैकेट हल करनी पड़ेगी, तो चार और अठारह का लघुत्तम लेना पड़ेगा भाई, बहत्तर आना चाहिए, चार और अठारह का लघुत्तम आएगा छत्तीस। देखिए ज़रा छत्तीस, तो चार नीम छत्तीस, नौ तिया सत्ताईस घटा अठारह दूनी छत्तीस, दो पाँच दस एक्स जमा नौ और सात का लघुत्तम आएगा तिरसठ, नौ सात तिरसठ, सात दूनी चौदह, सात नीम तिरसठ, नौ पाँच पैंतालीस वाई और जमा तीन लघुत्तम आएगा तो चार तीय बारह घटा एक एक्स वाई। अब मैं ज़रा ऊपर का मिटा दूं पहले, फिर मैं आपको आगे बताती हूँ, ठीक है। तो ये ऊपर से मिटा देती हूँ ताकि इस सवाल को मैं यूं का यूं ऊपर कर सकूं और आपको भी परेशानी ना हो। तो अब थोड़ा सा स्मॉल साइज कर लेते, नहीं तो पेंसिल भी इतनी मोटी चलेगी जितना मोटा इरेजर था। अब इस पद को देखो भाई, सत्ताईस में से दस गए, सत्रह बटे छत्तीस, ये करा रही हूँ मैं, ध्यान देना, एक्स। अब इस पद को देखो, चौदह जमा का है, पैंतालीस घटा का है, पैंतालीस में से चौदह गए, इकतीस, ये आ जाएगा माइनस का इकतीस बटे तिरसठ वाई। और इस पद को देखो, बारह में से एक गए, ग्यारह बटे तीन एक्स वाई, ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। और अब ये हमारा एक प्रश्न और है, तेरहवां, ऐसा ही। अब मैं इसी में से करके सीधा इसको हल करवाऊंगी। जेड और जेड, तो जेड मैंने बाहर ले लिया, बाहर की बजाय पहले जेड में से दो बटे तीन लिया और घटा चार बटे नौ ब्रैकेट में जेड, ठीक है। और अब देखते हैं एक्स वाई, तो ये एक्स वाई है और ये एक्स वाई है, तो जमा का एक बटे सात घटा तीन बटे चार, अचर को ब्रैकेट में ले लिया, चर बाहर कॉमन ले दिया। और लास्ट है दो बटा सात वाई और लास्ट <clears throat> और लास्ट है बेटा आपका दो बटे सात वाई जमा एक बटे चौदह, तो दो बटे सात यहाँ ले लिया और एक बटे चौदह वाई। हर ब्रैकेट को अलग अलग हल करेंगे। तीन और नौ का लघुत्तम नौ, तीन तीन तिया नौ और तीन दूनी छः घटा चार जेड आ गया। सात और चार का लघुत्तम अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, चार सात अट्ठाईस, सात तिया इक्कीस एक्स वाई। सात और चौदह का लघुत्तम चौदह, तो सात दूनी चौदह, दो दूनी चार जमा एक वाई। अब पहली ब्रैकेट देखो भाई, छः में से चार गया दो बटे नौ जेड, ये कुछ नहीं है, मैं मिटा देती हूँ। जमा आप देखो यहाँ देखो भाई जरा, चार घटा इक्कीस, घटा का उत्तर आएगा हमारा, तो इक्कीस में से चार गए सत्रह बटे अट्ठाईस एक्स वाई और चार और एक पाँच बटे चौदह वाई, ये आपका आंसर आ जाएगा। और अब इस चैप्टर का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक पदी, द्विपदी और त्रिपदी बहुपद के दो दो उदाहरण दो, बहुत ही आसान है। सबसे पहले ले लो एक पदी, एक पदी कोई भी लिख दो, x की पावर दो लिख दो और दूसरा लिख दो y। अब ले लो द्विपदी, इन्हीं में बढ़ा दो, पहला ले लो x की पावर दो जमा x, इसमें ले लो y जमा y की पावर तीन, और त्रिपदी में इनमें एक एक पद और जोड़ दो भैया, तो ले लो x की पावर दो जमा x जमा सात और दूसरा पद ले लो y जमा y की पावर तीन घटा चार। तो ये बहुत ही आसान सा आपका चैप्टर था। अगर लेक्चर समझ आया हो, पसंद आया हो, सब्सक्राइब करना मत भूलना और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करना। थैंक.